हाई एव्रीवन तो वेल्कम बैक टू दा क्लासे से गें तो बहुत दिन हो गया हमने क्लास को यह अपलोड नहीं किया है तो जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि हमने एक नया इंग्लिस चैनल शुरू किया है तो उस पर जो बेसिक वीडियो से जो इंग्लीस वाले वीडि से अप लोड़ेड है दो दिन में एक बार से बागर को ख़के भी मिल जायएगगी प्लीस फॉपस्राइब मतलब जो लोग यहां पर है दो प्लीस लीश वाले चानल सब्सक्राइब करदेज़े बिए मेल जाएग वह ओलीडि साव टु警 शुरू जैएग आपको तरो इशW लोग जैसे continue करते थे तो यहां से अब से इस चैनल पर आपको mostly English वाले वीडियो नहीं मिलेगे तो जो हिंदी में comfortable है यहां पर देख सकते हैं जो लोग English में comfortable है वो लोग वहां पर देख सकते हैं मतलब content अगर थोड़ा सा इधर उदर रहेगा चेंज रहेगा अगर हिंदी में English में आपको थोड़ा सा चेंज रहेगा तो वो हो सकता है लेकिन mostly हम try करेंगे English और हिंदी में दोनों में same content डानने लिए तो English Channel अभी नया है तो थोड़ा सा उसको भी subscribe कर दीजियो वहां पर हम class regularly डाल देंगे जो basic videos है basic आने के बाद फिर हम plan कर सकते है weekly ones जो advanced topic है उसको भी डालने के लिए उसको हम try करेंगे तो यह था दोनों चैनल के बारे में तो अभी है बहुत दिन हो गया हमने classes को ही Hindi वाले section में या हो English वाले section पर हमने add नहीं किया है तो यह आप मानके चलो this is a new video to the way we can say for the line up ठीक है तो यह आज से video का line up आपका आ जाएगा जो different topic है जो भी topics है जो भी different module हम लाना चाहते है उसके उपर आपको videos मिल जाएगा ओके ओके almost 2 minute हो गया तो हम बात करते हैं आज के class के बारे में और जानते हैं details तो basically काफी सारे लोग जो है वो आपने दिखा होगा YouTube में या फिर personally मुझे काफी सारे लोग पूछते हैं के dummy project हमको dummy project में काम करना है हमको dummy project के बारे में जानना है हमको dummy project के उपर knowledge चाहिए हमको काम करना है dummy के उपर तो क्या है यह dummy project और लोग आपको कैसे implementation project के नाम पे आपको dummy project दिखा के आपको जो गलत चीज है वो आपसे कराते हैं और आपको बूलते हैं कि आपका implementation process आपने कोई dummy project में काम किया है तो यह experience आप यूज कर सकते हो यह सेम आज है implementation project हो गया तो आज के class में हम उसी के बारे में discuss करेंगे और आप लोग मुझे बताना क्या जो हम यहां पर discuss कर रहे हैं क्या वो सही है क्या ऐसे ही आप लोग आप लोगों को काफी सारे लोग जो है वो implementation project के बारे में बताते हैं कि हम आपको dummy project में सिखाएंगे dummy project में काम कराएंगे आपको आइडिया आ जाएगा implementation project है लेकिन वो आखिर में कराते क्या है तो वो सारा चीज हम आज discuss करेंगे तो सबसे पहले dummy project यानि की जो भी आपसे बोलता है dummy project या फिर आपके अगर idea में है dummy project होता क्या है सबसे पहले यह आप मान के चलिए dummy project यानि की same type of project जो आपने अपने learning time में सिखा है ठीक है जो suppose हमने अपने class पर बताया था कैसे बताया ता एक आपको organization structure बना के दे दिया और ओर organization structure का data दे दिया कि यह company code रहेगा यह प्लान्ट रहेगा यह पर इसके ऊपर आप organization structure बनाओ फिर उसके उपर आप purchasing documents बनाओ डॉकुमेंट टाइब बनाओ फिर आपको process वहाँ पे create करो create करने के बाद फिर उसको test करो फिर आप उसको different different process उस पे बनाओ तो ऐसे ही हमने practice किया था तो same चीज को आपको dummy project बोलके implementation project बोलके आपको यही सारे चीज़ें बात मतलब बाहर में यह आपको idea मिलता है क्या चीज करता है कि जितना मैं लोगों से इंटरेट करता हूं काफी सारे मिं यह चीज हाता है कि क्या आप Dummy Project में पढ़ाते हो कि आप Dummy Project है जिसके अंदर काम कर सकते ही तो deamy project नौनी का कोई चीज होता नहीं है झान काम करोगा के dummy is same of your demo classes जो भी आप practice में कर रहे हो वो same है ठीक है और क्या problem होता है dummy project में और and your implementation project अगर कई आपको implementation project पढ़ा रहा है या फिर implementation project सिखा रहा है तो implementation is not all about the configuration ठीक है सबसे पहला चीज़ यह है कि implementation जो होता है वो configuration के ऊपर नहीं होता है configuration अगर हम मान के चले के 100% का timeline है तो उस पर only 10% का timeline होता है वो only आपका configuration में जाएगा अगर हम implementation project की बात करें उस पर 10% जाता है ठीक है और बाकी का जो 90% है उसके काफी सारे अलग process रहते हैं जैसे requirement gathering हो गया जैसे आपका process documentation हो गया जैसे आपका test script हो गया test cases हो गया फिर उसको आपको काफी सारे documentation बनाना है उसको approval पर लेके जाना है फिर approval के बाद फिर उसका further जो भी configuration process रहता है वो करना है तो यह काफी सारे चीज़े रहता है जो important है than your configuration क्योंकि configuration suppose मैं किसी को configuration वाला document मैं आपको दे दिया के ठीक है मुझे यह मेरा organization structure है मुझे इस पे यह सारे चाहिए जो आपका material record चाहिए उसके उपर मुझे यह process चाहिए तो आप मुझे configure कर करके दे दोगे easily correct तो consulting का का काम वो न तो consulting का काम रहता है तो consulting का जो काम रहता है वहां पर basically क्या रहता है requirement gathering रहता है requirement gathering याने कि suppose जैसे मैं suppose एक company हूं मुझे SAP के बारे में कुछ नहीं पता है ơnजय है आप SAP के consultant हो आपको SAP के बारे में बता है तो मैं क्या करूंगा मैं अपना business monsieur आपको explain करूए कि मैं कैसे काम करता हूं क्या करना है उसको जाके आपको एससेपी के तरीके से समझना है कि यह business process में बता रहा हुं क्वान से business process में आता है हमारे SAP के standard functionality. SAP ने काफी सारे standard functionality दिया हुआ है. तो उसके base पे हम इसको कैसे configure कर सकता है. तो वो होता है consulting का, ठीक है? consulting skill, तो आपको क्या करना है? पहले business से discuss करना है, business से पता करना है कि वो लोग काम कैसे करते हैं, बहुत सारी different different चीजे रहते हैं बहुत सारे minor minor चीजे रहते हैं आपको जाके वो सारी चीजे जो है वो पता करना है client से जाके फिर client से पता करने के बाद फिर आपको उसके उपर अपना input बनाओ आप अपना document बनाओ बनाने के बाद फिर आप एक demo करो के या तो आप पहले demo करके देदो कि यह process है कि आपको यह वाला process यूज करते हो जैसे suppose मैं बोलता हूँ कि direct procurement हो गया direct procurement का जो प्रोसेस है वह मैं explain करता हूँ suppose मैं अपने client को जाके explain करता हूँ, यह हो गया direct procurement process, दोनों तरीके से काम कर सकते हैं, या तो फिर आप अपने client को पूछ सकते हो के उनका working process क्या है, उसके उपर आप जाके अपना documentation prepare करके, demo prepare करके दे सकते हो, या फिर दूसरा type आप कर सकते हो के ठीक है, हमारे SAP के अंदर कौन सा scope में है, तो उसको पहले हम line up कर देंगे, जैसे direct procurement हो गया, pipeline हो गया, concernment हो गया, तो यह सारा चीज मैं line up कर दूँगा, उसके इसका demo दूँगा के मेरा standard procurement में यह यह काम होता है, ठीक है, या फिर direct procurement में यह process रहता है, हम ऐसे SAP में इसको करते हैं, क्या आप ऐसा process follow करते हो, या फिर आपके यहां पे कोई ऐसा material है, या फिर कोई product है, जिसको आप इस way में purchase करना करते हो, या फिर करना चाहते हो, या फिर जोड़ा सा, in addition हम दूसरा भी, suppose कोई process है, ठीक है, तो जैसे कि confirmation date कभी-कभी चाहिए होता है, और कभी-कभी delivery location चाहिए होता है, तो वो सारा कुछ, आप जब जाओगे customer के साथ बात करने के लिए, वो सारा चीज आएगा, ठीक है, और यह होता है major part, ठीक है, आपको पहले यह सारा demo देना है, demo देने के बाद फिर आपको क्या करना है, उनसे input लेना है, input लेने के बाद वो process को फिर आपको documentation बनाना है, कि यह वाला process है, client के पास, वो ऐसे-एसे use करता है, उसको हम ऐसे-एसे SAP में configure करेंगे, तो यह होता है major काम, और 2 minute का काम रहता है, suppose यह सारा पर हमने यह document prepare किया है, तो आप देखके बता ही, यह आपको process होता है या नहीं है, फिर वो लोग अपना query रखेंगे, अपना question रखेंगे, फिर जब final outcome आएगा, तब जाके बनेगा, आपका जो configuration का, जो आपको data चाहिए, वो data आपको final में मिलेगा, तो वो final में जो data मिलेग इसको आपको configure करना है, configuration मतलब वो सारा चीज आप किसी को भी देदो, वो configure कर देगा नहीं, but basic consulting skills जो होता है, वो यह चीजों का होता है, तो अगर आप कोई भी interview में जाते हो, तो interview पे majorly आपको क्या पूछते है, have you worked on the end-to-end implementation project, क्यों पूछते हैं वो चीज, end-to-end implementation मतलब यह सारी चीजे जो हमने आज बताया, या फिर आने वाले classes में हम discuss करेंगे, तो यह सारा चीज जो है, वो उसके अंदर आता है, ठीक है, कि basic क्या है, कैसे करना है, क्या करना है, तो वो सारे चीज consulting के अंदर आता है, तो अगर आपको कोई बोल रहा है कि dummy project, या आपके मन में dummy project, तो उसको निकाल देजी अपने मन से, implementation project का मतलब नहीं होता है, कि आप जाके कहीं पे सिर्फ configuration का document बना लो, या फिर configuration डारेट कर लो, configure कर दो, system और ready हो गया, system उसको काम करना है, इंडी जो उसको वैसे नहीं होता है, major of the process यह काम होता है, अगर आपने देखा होगा अप क्या क्या process होता है, कैसे process होता है, कैसे काम होता है, तो वो details हमने discuss already किया हुआ है, तो अगर आपने नहीं देखा है, वो आप देख सकते हैं, और अगर आपके मन में dummy project अब तक का, जो आपके मन में था dummy project, यानि कि हम जाके, हमको implementation का file मिलेगा, और हम implement कर देंगे, अपना SAP क तो वो सारा चीज भूल जाए है, dummy project वैसे काम नहीं बोलना, तो implementation project वैसे काम नहीं करता है, अगर आपको implementation classes सीखना है, implementation classes के बारे में जानना है, काफी सारे videos हैं अपने channel के उपर, उसको देखिए, उस पे देखिए major काम क्या रहता है, उस पे major काम कभी भी configuration का नहीं रहता ह है, और dummy project को अपने मन से हाटा लेगी, तो ये था basically आज का class, तो I hope आप लोगों के मन से थोड़ा सा कुछ जो myth वगेरा है, SAP के implementation के बारे में वो दूर हुआ होगा, I hope I have cleared your doubt, तो काफी सारे लोगों का ये dummy project का doubt रहता है, तो I hope I have cleared that one, तो अगर आपको class अच्छा लग रहा है, तो आप इसको like कर सकते हो, share कर सकते हो अपने दोस्त लोगों के साथ, और मिलते हैं हम अगले class में, तब तक के लिए, goodbye, joy and then, take care, keep learning.